देश में एक बार फिर चुनाव का माहौल गरमाया हुआ है। झारखंड और महाराष्ट्र विधानसभा को लेकर के पूरे देश में चर्चा हो रही है, तो वहीं एक सीट ऐसी और भी है जो विधानसभा की नहीं बल्कि लोकसभा की है और इसे लेकर भी पूरे देश भर में लगातार चर्चा हो रही है। वो सीट है wayanad की। वायनाड लोकसभा उपचुनाव और इस सीट पर तस्वीर अब साफ होती दिखाई दे रही है। प्रियंका गांधी वाड्रा बनाम नव्या हरिदास ये मुकाबला होने जा रहा है। कांग्रेस पार्टी की ओर से प्रियंका गांधी के खिलाफ BJP ने नव्या हरिदास को चुनावी मैदान में उतार दिया है और यह मुकाबला अब दिलचस्प और लगातार चर्चा का विषय भी बना हुआ है। दोनों की क्या खासियत है, दोनों उम्मीदवारों को किस तरह से जनता देख रही है, उनके बारे में सर्च बहुत हो रहे हैं। वायनाड लोकसभा उपचुनाव का शंखनाद जैसे ही हुआ है, शह और मात के खेल में BJP और कांग्रेस की ओर से एक के बाद एक बयानबाजी भी होने लगी। उधर एलडीएफ ने अपने पत्ते भी आगे बढ़ा दिए हैं। राहुल गांधी की वजह से खाली हुई वायनाड की सीट पर 13 नवंबर को वोटिंग होगी। कांग्रेस की ओर से चुनावी मैदान में प्रियंका गांधी वाड्रा को उतार दिया गया। BJP ने प्रियंका गांधी के खिलाफ नव्या हरिदास को चुनावी मैदान में उतारा, तो उधर एलडीएफ की ओर से सीनियर सीपीआई लीडर सत्यन मोकेरी को मैदान में उतार दिया गया है। वायनाड कांग्रेस का गढ़ माना जाता है। यहां खुद राहुल गांधी दो बार सांसद रह चुके हैं, जीत दर्ज कर चुके हैं और ऐसे में प्रियंका गांधी काफी मजबूत दावेदार इस पद पर मानी जा रही है। सूत्रों का कहना है कि वायनाड लोकसभा सीट पर असली मुकाबला कांग्रेस की प्रियंका गांधी और BJP की नव्या हरिदास के बीच होने वाला है। हालांकि एलडीएफ भी कमाल करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी, जैसा कि उनकी पार्टी का दावा है। प्रियंका गांधी वाड्रा ने बुधवार को अपना नामांकन दाखिल कर दिया और इसमें उन्होंने अपनी संपत्ति से लेकर के क्वालिफिकेशन तक का पूरा ब्यौरा दिया है, जैसा कि तमाम राजनेताओं को देना पड़ता है। 2024 के लोकसभा चुनाव में जीत हुई वायनाड की सीट पर कांग्रेस पार्टी की, लेकिन रायबरेली सीट अपने पास जिस तरह से कांग्रेस पार्टी लगातार रखना चाहती थी, राहुल गांधी ने फैसला किया कि वो वायनाड की सीट छोड़ना चाहते हैं और यहां से किसी और को चुनावी मैदान में उतार देंगे। प्रियंका गांधी और BJP के नव्या हरिदास अब इस समीकरण के तहत चुनावी मैदान में हैं। कौन कितना पढ़ा लिखा है, किसकी क्या योग्यता है, किसका कितना अनुभव है, ये बात भी अब लोग जानना चाहते हैं। खासतौर पर प्रियंका गांधी वाड्रा के बारे में, जो अब तक सिर्फ कांग्रेस के लिए प्रचार सभाओं में दिखाई देती थी, उम्मीदवार के तौर पर वो पहली बार इस तरह मैदान में उतर रही हैं। वायनाड लोकसभा सीट के लिए उपचुनाव में प्रियंका गांधी वाड्रा भाई राहुल गांधी की विरासत को बचाने के लिए मैदान में उतरी हैं। उन्होंने अपने नामांकन के दौरान जो हलफनामा दिया है, यानी शपथ पत्र, उसके मुताबिक वो पोस्ट ग्रेजुएट तक के पढ़ी लिखी हुई हैं। उनकी schooling convent of Jesus and Mary school से हुई है।
ये स्कूल नई दिल्ली बांग्ला साहिब मार्ग में है। उन्होंने साइकोलॉजी में बीए ऑनर्स किया है। Jesus and Mary college Delhi university से उन्नीस सौ तिरानवे में वो ग्रेजुएट हुई हैं और इसके बाद उन्होंने डिस्टेंस एजुकेशन से बुद्धिस्ट स्टडी विषय से पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर लिया है। उन्होंने पीजी की ये डिग्री साल 2010 में यूनिवर्सिटी ऑफ सुंदरलैंड यूके से हासिल की है। उधर नव्या हरिदास के बारे में भी लोग जानना चाहते हैं कि जो Priyanka Gandhi Vadra को टक्कर दे रही हैं, उनका क्या तजुर्बा, क्या क्वालिफिकेशन रही है। BJP की नव्या हरिदास की पढ़ाई लिखाई के बारे में जो बातें सामने आई हैं, wayanad से भले ही पहली बार वो किस्मत आजमा रही हैं, मगर सियासत में उनका नाम नया नहीं है। उनके सियासी सफ़र के बारे में जानने से पहले ये भी जानना ज़रूरी कि उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, जैसा कि Priyanka Gandhi Vadra ने अपने इस पूरे हलफनामे में अपनी क्वालिफिकेशन के बारे में जाहिर किया। नव्या हरिदास ने दरअसल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। उन्होंने साल 2007 में बीटेक किया। उनकी बीटेक की डिग्री KMTC engineering college Calicut university से। उनके पति मैकेनिकल इंजीनियर हैं और ऐसे में नव्या हरिदास का अब तक का क्या सियासी सफ़र रहा है, लोग ये भी जानना चाहते हैं। wayanad से प्रियंका गांधी की सियासी राह आसान नहीं होगी। क्या नव्या इतनी बड़ी टक्कर देने वाली हैं? लोग इस पर भी नज़र गड़ाए हुए हैं। BJP के नव्या हरिदास के पास पहले से ही चुनाव लड़ने का अनुभव तो है। वो कोझिकोड नगर निगम की दो बार पार्षद रह चुकी हैं। सियासी दांवपेच वो अच्छे से पहले से जानती हैं, यानी इसका तजुर्बा उन्हें पहले से है। 2021 के विधानसभा चुनाव में कोझिकोड दक्षिण सीट से चुनाव भी वो लड़ चुकी हैं, हालांकि वो जीत हासिल नहीं कर पाई। पेशे से इंजीनियर हैं। हरिदास का नगर निगम में BJP संसदीय दल के नेता के रूप में वो कार्य करती रहीं। महिला मोर्चा की प्रदेश महासचिव भी वो हैं। उनका परिवार आरएसएस से जुड़ा हुआ है, यानी कि वो वैचारिक रूप से BJP के साथ लंबे समय से परिवार के जरिए जुड़ी रही हैं। सियासत में वो पहले भी चुनाव लड़ चुकी हैं, जैसा कि प्रियंका पहले नहीं कर पाई हैं। लेकिन wayanad में आखिर कौन मारेगा बाजी, ये चुनाव और उसके परिणामों पर ही अब तय होगा। इस अहम खबर पर क्या है आपकी राय, हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं।